हेलो फ्रेंड्स वेल्कम डू माई चैनल आज मैं आपको इसके बारे में बताऊंगी इससे देखते ही आप लोग पहचान गए होंगे बच्वन में इसके साथ सभी ने इंजॉय किया होगा सभी लोग खुब मस्ती करते थे इसके साथ में यह है छुई मईई प्लांट देखि कितने सुन्दर लग रहे हैं इस तरह से टेश्च कर रहे हैं तो बहुत खुबसूरत लग रहे हैं तो हम लोग बच्वन में बहुत हैं इस चाहत में आप भी इसके साथ के लिए होंगे हमारे दादा दादी के घर पे मकान के साइट साइट उनने लगा रखे थे या को हो अ बच्ट हो जाते थे वाली खिटी मीठी वी जो बूटी होती वो हम लोग उसके पते तोड़ तोल के बहुत खाते थे आज इसे देखते ही अपने बच्पना याद आ गया तो बहुत टच करकर करके हम लोग खुब खेल देते चुटियों में जाते थे मंसून टाइम के प्लान्ट का लान्ट का जाता है जंगल को परनेल बन जाता है का और यह बात मौन्सून में लेंख के लगाना चाहें सकते हैं अगर आपको cutting या प्लांट चाहिए तो आप मैं इसको प्रोवाइट करा सकती हूं आप मुझे रियम कीजिएगा और इसे बहुत ही आसानी से cutting लगा सकते हैं इसके दो-ती नोडल एरिया कट कीजिएगा चार-पाच एंच की cutting लीजिएगा और एक इसा सैन एक इसा कोपोस्ट कोपीट अवाइट कीजिएगा इस समय एक इसा कंपोस्ट एक इसा अपकी गार्डन स्वैल और दो चमच नीम की खली आप लगाएगा और इसकी cutting लग जाती ह प्रिक पिंग के फूल आते हैं बहुत सुंदर लगते हैं बहुत ब्यारे लग रहे हैं यह पुरी तरह से फैला हुआ है अगर आप लगाना चाहिए तो लगा सकते हैं और इस समय बहुत अच्छा सीजन में मौनसू सीजन में इसकी cutting आसानी से लग जाती है सीड से ग्रो कर में गाजर घास तो बहुत परिशान होगे तक सान अगर यह भी ऐसे ही आया होगा तो यह हमारे आगया तो काफी बहुत लोग पसंद करते हैं आप इसे घर में भी लगाने लगे हैं लोग अपने होम गार्डन में तो आप इसे लगाएगा फुल सन में दीजिएगा और इस प्राग इसको से एक ड्रॉट की रहती है और फैल टाता रहता है इसकी प्रहांचे ही तो अचेंक में लगा सकते हैं और टच मी नॉट टच मी कर सकते हैं 抱ग गए यह को है लगता है कोई आ गया है हमें परिशान करने तो यह अपने आपको सिकोड लेती है खट्टे पत्ते कर लेती है अच्छली इसमें एक तरह का बाटर होता है इसकी पत्तियों में जैसे हम टच करते हैं तो इनकी पत्तियों का पानी इसके नीचे की ब्रांचों में चला जाता है और यह एकदम से स्रिंग हो जाती है तो इसका रिजन यही है साइंटिफिक रिजन है कि अपने आपको सेब करती है अपने आपको बचाती है इन्हें लगता है कोई आ गया हमें डिस्टरब करने तो अपने आपको खटा गये लेती है और 2-3 मिनट के बाद इनके पत्ते फिर स खुल जाते हैं तो टेंशन लेने की जूरती है कि अरे यह तो बंद हो गए तो आप कैसे खुलेंगे नहीं कोई नहीं है दो-3 मिनट बाद फिर से खुल जाते हैं और कटिंग लगाने के लिए मैंने बता दिया सीड्लिंग के लिए वीसी तरह की स्वेल बनाएगा सीट भी क्या फर्वरी में ग्रो करना चाहिए तो फर्वरी में ग्रो कर सकते हैं बहुत असानी से ग्रो हो जाती है कटिंग भी लग जाती है और शेडी प्लेस में रखिएगा जैसे अभी मांग चल रहा है तो आप इसे धूप में मत रखिएगा शेडी एरिया में रखिएगा और बारश के पानी बहुत अच्छा प्रेश को आफं़े कि अखल कोई ला एक favori सब बहुत नहीं दिख रह रहे हैं। Snapchat यिरे 사람들 फारी में कटिंग से लगाई अभी यह वहत अच्छा मौसंम है आपि जरूर लगा लिए कोल्सूद में। और केर कोई ज़्यादा के नहीं है अब न्यू गार्टन है तो आसानी से आप इसे लगा सकते हैं कोई ज़्यादा की ज़रूत नहीं है मन्त में एक बार इसे लुकर फटाजर दे दीजिएगा जब मिट्टी ट्राय हो जाए तप पानी डालिएगा एकसेस बाटर इसे मत दीजिएगा कोई प्लांटों गम्लियम लगा रहे हैं तो एकसेस बाटर नहीं चाहिए डेने सिस्टम अच्छा होना चाहिए इसे सैंड की क मिट्टी है थोड़ी सी हैवी मिट्टी है भारी मिट्टी है तो आप उसमें सैंड मिला लीजिएगा तो बहुत एजली सैंडी सोयल में लग जाता है डेने सिस्टम अच्छा रखिएगा कृटिंग लगा रहे हैं थे चाहिएगा और शेड में रखिएगा जैसे अभी मौस है तो आप कहीं पर रह सकते हैं फिर आसानी से चल जाता है और बहुत ही इजी टू ग्रो है कोई ऐसी दिक्कत नहीं आती है इसमें और इसे पिंक केलर की फ्लाबर बहुत अच्छे लगते हैं जैसे की छोटी सी बॉलों गॉंफ्री ना टाइप के इसके फून लगते हैं ब बहुत कूशनत लगा देखी किते प्यारे लग रहे हैं चटे चटेंट से बॉल लग रहे लगे हृँ फॉइप वाइड़ लो पिंक पिंक कलर के तो आप इसे अपने कार्व में जरूर जगए दीजएगा और जितना प्लांट फैलेगा उदने इसमें फ्लाबिंग जाता ह होंगे और इसे आप फैंगी बैस्केट में लगाएगा बस डरने सिस्टम अच्छा रखिएगा होल देख लीजिएगा पॉर्ट में नीचे उच्छे पॉर्ट में लगाएगा तो असानी से चल जाएगा क्यों ज्यादा इसकी रूट ज्यादा गहरी नहीं जाती है फैलती है तो इसे 6-inch के पॉर्ट में लगाएगा बहुत ज्यादा करें तो थोड़ा बड़ा हो जातो आठिच के पॉर्ट में लगा दीजिएगा दस इंच के पॉर्ट से ज्यादा पॉर्ट बड़ा मत लीजिएगा और लिकुड फटलाजर आप बीक में एक वार दे सकते हैं इसली सब्सक्राइब करो और पूरा वीडियो देखिएगा बीच में मत छोड़िएगा वीडियो और आपके सप्पोर्ट की बहुत जरूरत है प्लीज प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करो शेयर करो चानल को सब्सक्राइब करो और नहीं जानकारी के साथ नहीं वीडियो के साथ पर मिलेंगे तब तक आड़ी करते रहें खुश रहें बाबाई फ्रेंड्स